Hi friends, welcome to electrical knowledge. देखिए इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि transformer oil का बीडीवी टेस्ट कैसे करते हैं। देखिए बीडीवी टेस्ट बोले तो ब्रेकडाउन वोल्टेज टेस्ट। देखिए जितना अच्छा ऑयल होगा, यानी कि जितना नीट एंड क्लीन और फ्रेश ऑयल होगा, उतना ही उसका बीडीवी वोल्टेज ज़्यादा होगा। तो देखिए अब सबसे पहले क्या करते हैं हम, सबसे हम इसके ऑयल का जो है सैंपल ले लेते हैं। देखिए ये जो वाल लगा होता है ट्रांसफार्मर में, इसके बॉटम पे लगा होता है, बिल्कुल नीचे लगा होता है ड्रेन वाल्व। इससे हम क्या करते हैं, इससे हम ऑयल का सैंपल ले लेते हैं। और एक ये कंटेनर होता है, ये एक जो किट होती है हमारी बीडीवी टेस्टर किट होती है, उसी का एक कंटेनर होता है। इसमें दो इलेक्ट्रोड लगे होते हैं दोनों तरफ से। देखिए आप, मैं आपको दिखाऊंगा, अभी जूम करके दिखाऊंगा। और इस कंटेनर में हमने ऑयल ले लिया है। देखिए सबसे पहले किट के पास चलते हैं। देखिए ये हमारी एक किट है, बीडीवी टेस्टर किट। देखिए इस किट को हम सबसे पहले सप्लाई दे देंगे, इसको सिंगल फेज सप्लाई चाहिए होती है, यानी कि टू ट्वेंटी वोल्ट इसको दे देंगे हम। और इसके अंदर एक ट्रांसफार्मर लगा होता है। हम क्या करते हैं फिर इससे वोल्टेज बढ़ाते चले जाते हैं टू के वी पर सेकेंड के हिसाब से, धीरे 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 वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे। और जो इलेक्ट्रोड के बीच का गैप है हम करीबन ढाई एम एम गैप रखेंगे। मैं लास्ट में अभी आपको वो भी दिखाऊंगा कि हम उसको गैप को कैसे देखते हैं, गेज होता है उसके हेल्प से हम देख सकते हैं उसको। देखिए ये मैंने एक रख दिया है, जो जिस कंटेनर में हमने उसको सैंपल लिया था ऑयल, वो हमने इसमें रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, किट को ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद अब इसके जो वोल्ट हैं धीरे धीरे बढ़ाएंगे। देखिए
देखिए हम यहाँ वैल्यू जो है नीचे वोल्ट मीटर पे देख सकते हैं और ये वोल्ट मीटर केवी में है, जैसे thirty K V, forty K V, fifty K V, sixty K V. देखिए अगर ट्रांसफार्मर से रिलेटेड, मेंटेनेंस से रिलेटेड कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ट्रांसफार्मर की प्लेलिस्ट में।
और हम सबसे पहले ऊपर किट पे देखें, देखिए यहाँ पे जहाँ पे भी ये रुकेगा जाके वहाँ पे स्पार्किंग होगी इसके बीच में। तो मैं वोल्टेज आपको बाद में दिखा दूंगा, पहले आप देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे देखिए स्पार्किंग हुई है, देखिए अभी देखिए हम नीचे वैल्यू देख लेते हैं कितनी वैल्यू आई। देखिए ट्वेंटी एट के वी आई है, फोर ढाई M M gap between two electrode, दो इलेक्ट्रोड के बीच में ढाई एम एम गैप था। देखिए अब हम देखेंगे हमने इलेक्ट्रोड के बीच में गैप कैसे देखते हैं। देखिए उसके लिए गेज होता है। देखिए अब ये देखिए ये गेज होता है, इस गेज से हम देखते हैं कि इसके बीच में कितना गैप है। अगर ये गैप कम या ज़्यादा हुआ तो आपकी वैल्यू पे भी उसका फ़र्क पड़ना तय है, तो आपकी वैल्यू भी चेंज हो जाएगी, इसलिए ये आपको गैप देख लेना है।
सो फ्रेंड्स देखिए जिस transformer oil का हमने पहले बीडीवी टेस्ट किया था, अब उस transformer oil का हमने dehydration कर लिया है और उसका दोबारा से सैंपल ले लिया है। तो अब हम इसका बीडीवी वैल्यू देखेंगे, उसकी 60 पे जाके होल्ड करेगी। देखिए पहले कहाँ 30 से भी नीचे थी वो, अब वो 60 पे पहुंच गई। देखिए अगर आप ये जानना चाहते हैं कि dehydration क्या होता है, कैसे करते हैं, क्यों ज़रूरी है, तो वो आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much, thank you.